दोस्तों Web Technology की playlist में अब हम बात करने जा रहे हैं preparing a Java preparing a class to be a JavaBeans. तो ये कॉन्सेप्ट क्या होता है, चलो इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो पहले पॉइंट पे यहाँ पे दिया क्या हुआ है, reusability is the main concept in any programming language. अब देखो, आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज करते हो या किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप कोड करते होगे तो कोड तो करना अलग चीज़ होता है। अगर आप प्रोजेक्ट बनाते होगे तो आपको पता होगा कि आप कैसे <laughs> यार एक फंक्शन को कई जगह पे यूज करते हो, रीयूजेबिलिटी बहुत करते होगे आप कि यार सेम ही चीज़ के लिए मुझे बार बार कोड ना लिखना पड़े। तो अगर आप में से कोई भी एक प्रोजेक्ट बनाया होगा ना, तो वो रीयूजेबिलिटी को प्रैक्टिकली रिलेट कर पा रहा होगा, ठीक। तो अब यहाँ पे मैं तो यार एक प्रोजेक्ट बना कर तो दिखाऊंगा नहीं, समझ रहे हो। तो चलो आई होप कि आप लोग समझ रहे होगे। और Java रीयूजेबिलिटी वही देखो जो शेयर करने वाला मैं बताया था ना पीछे एग्जाम्पल, आप उससे रिलेट कर लो, समझ जाओगे। चलो, और JavaBean is a software component that has been designed to be reusable in variety of environment. अब देखो JavaBean वगैरह इसीलिए बनाया गया था कि रीयूजेबिलिटी का कॉन्सेप्ट। और JavaBean अभी मैंने पीछे बताया था ना कि मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स वगैरह होते हैं, उन्हें हम इनकैप्सुलेट कर देते हैं एक सिंगल ऑब्जेक्ट में, ताकि हम उसे रीयूजेबिलिटी बढ़ जाती है, हम उसे कहीं पर फिर से यूज कर पाएँ, समझ रहे हो ना, इसलिए JavaBeans का यूज होता है। एक चीज़ और मैं बोला था कि इंटरप्राइज JavaBean और JavaBean दोनों डिफरेंट होता है, ठीक। चलो, और bean encapsulate many object into one object, वही जो मैंने बताया कि बहुत सारे ऑब्जेक्ट होते हैं एक ऑब्जेक्ट के अंदर, वो कर देता है इनकैप्सुलेट। तो चलो अब इसको समझते हैं example of JavaBeans class की, ठीक है। तो पहले पॉइंट पे क्या दिया हुआ, पैकेज, ठीक है, पैकेज माई पैक, ठीक। अब देखो यहाँ पे जो पब्लिक दिया हुआ एक एक्सेस मॉडिफायर है, ठीक है, जिसे पब्लिकली एक्सेस किया जा सकता है। ये हम एक क्लास बना रहे हैं जिसका नाम हमने दिया एम्प्लॉय, एम्प्लॉय क्लास की नाम है। इंप्लीमेंट्स कर रहे हैं, इंप्लीमेंट्स किसको कहते हैं, इंटरफेस को करते हैं, यानी कि चलो इंटरफेस को हमने इंप्लीमेंट कर लिया इस क्लास के अंदर, यानी कि जितनी भी चीज़ें इसके अंदर प्रॉपर्टी होगी सभी चीज़ें आ गई एम्प्लॉय के अंदर। इतना तक क्लियर है। अब हमने प्राइवेट, प्राइवेट बनाया और इंटीजर इंट टाइप का एक हमने वेरिएबल बना दिया आईडी, ठीक है। तो यहाँ पे प्राइवेट हमने क्यों दिया कि हमें प्राइवेट इसलिए दिया ताकि हम इस क्लास के बाहर कहीं से एक्सेस ना कर पाए इस वेरिएबल को, ठीक है। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि जब एक्सेस ही नहीं कर पाए तो हम लोग बनाए क्यों इसे। अभी इसका मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करता हूँ, अभी आगे बताता हूँ, अभी थोड़ा सब्र रखो, ठीक है। अब देखो प्राइवेट हमने एक स्ट्रिंग बनाया जहाँ पे हम लोग नाम लेंगे, नाम वगैरह किस में एंटर करते हो, स्ट्रिंग में ही नाम आपका होता है तो वहाँ होता है। पब्लिक मैंने एक एम्प्लॉय नाम का कंस्ट्रक्टर बनाया, कंस्ट्रक्टर का आपको पता ही होगा किस लिए यूज होता है, जो Java पढ़े होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक कंस्ट्रक्टर बना दिया, ये कंस्ट्रक्टर ऐसे मेथड ना समझ लेना, ये कंस्ट्रक्टर होता है। कंस्ट्रक्टर का जो नाम होता है ये हमेशा आपके क्लास के नेम के सेम होता है। देखो ये ध्यान देना हमेशा कि जो क्लास का नाम होता है वही कंस्ट्रक्टर का नाम होता है। अब देखो ये हम आप यहाँ पे मेथड बना रहे हैं, पब्लिक पब्लिक कर दिए यानी कि पब्लिक कर दिए तो हम लोग कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। वाइड जो कि रिटर्न कुछ नहीं करेगा, ठीक है। अब देखो सेट आईडी की है, सेट आईडी मेथड का नाम दे दिए, इसमें हमने पैरामीटर क्या पास करें, इंट आईडी, ठीक है, इंट आईडी हमसे पास करेंगे और ये इंट आईडी जैसे पास करेंगे तो क्या करेगा, दिस डॉट आईडी, यानी कि आईडी के अंदर, आईडी के अंदर, इस आईडी के अंदर इस आईडी की वैल्यू जो पास करेंगे वो डाल देगा, इसकी वैल्यू इसके अंदर डाल देगा, यानी कि जो यहाँ पे पास करेंगे वो इसके अंदर लेके डाल देगा आपका, ठीक। अब देखो पब्लिक इंट, यहाँ पे हम हमेशा रिटर्न टाइप पास करते हैं, यानी कि हमको रिटर्न करना है इंटीजर में, इंटीजर क्या है रिटर्न करना है, गेट आईडी, गेट आईडी करेंगे और हमें रिटर्न क्या करना है, आईडी। अब आपको समझ रहे हो, अभी मैंने पीछे बोला था कि मैं प्राइवेट कर दूंगा तो कहीं से एक्सेस नहीं कर पाऊंगा, यानी कि क्लास के बाहर से नहीं एक्सेस कर पाऊंगा, लेकिन क्लास के अंदर तो करूंगा, इसलिए मैंने एक पब्लिक मेथड बना दिया जो कि ये एक्सेस कर लेगा, इसके अंदर का जो डेटा है वो गेट कर लेगा, और ये पब्लिक मेथड है और हम इसे दूसरे क्लास के अंदर यूज कर पाएंगे। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि हमने प्राइवेट इसे क्यों बनाया, ठीक। चलो अब देखो, अब देखो अब्स्ट्रैक्शन का यहाँ पे भी कॉन्सेप्ट एक आता है, ठीक है। तो काफ़ी डीप में हम चले जाएंगे, अभी मैं थोड़ा अंदर चला जाऊंगा तो फिर आप भूल जाओगे, चीज़ें मिक्स हो जाएंगी। अभी जितना बता रहा हूँ उतना समझो, ठीक है। तो गेट समझ लिए, तो यही होता है गेटर एंड सेटर का कॉन्सेप्ट होता है। ये है सेटर, यही है गेटर। सेटर से हम वैल्यू को सेट करते हैं उस वेरिएबल में, गेटर से उस वैल्यू को फेच करते हैं, ठीक। अब देखो सेट नेम हमने किया, सेट नेम में नेम पास किया और ये आपका नेम जाके इस नेम में जाके स्टोर हो गया, ठीक। और हमें उस नेम को निकाल के लाना है तो इसलिए हमने गेट नेम का मेथड लिख दिया और हमने वहाँ से रिटर्न करा लिया नेम, ठीक। अब देखो access the Java bean class, अब JavaBean क्लास को कैसे एक्सेस करोगे, ये पैकेज है आपका, ये पब्लिक क्लास एक टेस्ट नाम की क्लास है जो आप बनाए हो, और ये मेन फंक्शन जानते हो कि जैसे जब हम लोग का प्रोग्राम रन होता है Java का, सबसे पहले मेन को देखता है, मेन के अंदर जो चीज़ें होती हैं वो रन होती हैं, ठीक। तो देखो अब एक हम ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, तो ऑब्जेक्ट का नाम हमारा ई है, और ऑब्जेक्ट किसी मदद से बनता है, क्लास की मदद से बनता है। क्लास का नाम हमारा एम्प्लॉय है, ये एम्प्लॉय कहाँ से आया, ये एम्प्लॉय यहीं से आया, ठीक है। ये एम्प्लॉय हमने नाम एम्प्लॉय दिया था तो इसीलिए एम्प्लॉय लिखा, ई लिखा, हम लोग ऑब्जेक्ट बना दिए हैं, ऑब्जेक्ट का नाम ई है, न्यू लिखेंगे क्योंकि न्यू न्यू ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, ठीक। फिर एम्प्लॉय ऑब्जेक्ट लिख के, ये क्लास का नाम है कंस्ट्रक्टर है ना, तो जो कंस्ट्रक्टर हम लोग बनाए थे ना, ये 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 कंस्ट्रक्टर वही लिखे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इसे हम लोग क्लास बना चुके हैं, एम्प्लॉय का, एम्प्लॉय क्लास की मदद से हमने एक ई नाम का ऑब्जेक्ट बना लिया, ऑब्जेक्ट बन गया। अब इस ऑब्जेक्ट के अंदर आपको कोई नाम डालना होगा, कोई आईडी डालनी होगी, तो चलो हम एक नाम डाल के देखते हैं। तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिखेंगे, फिर डॉट लिखेंगे, फिर डॉट के बाद सेट नेम करेंगे। ये जो हमने मेथड बनाया था ना सेट नेम, तो इसलिए हमने सेट नेम किया, इसके अंदर अर्जुन पास कर दिए, तो अर्जुन आपका जाके हो जाएगा नेम के अंदर स्टोर। अब नेम के अंदर स्टोर हो गया, तो अब इस नेम को कैसे हम लोग फेच करके देखेंगे, तो फेच करने के लिए हम गेट नेम का यूज करेंगे इस फंक्शन का। तो अब देखो system dot out dot print line क्यों यूज करते हैं, वैल्यू को प्रिंट कराने के लिए। ई हमने ऑब्जेक्ट का नाम दिया ई, ई ऑब्जेक्ट आपका नाम है ना, यही ऑब्जेक्ट बनाए थे।
ई ऑब्जेक्ट के अंदर आपका नाम स्टोर है, तो अब हम गेट मेथड का यूज करेंगे, गेट, गेट नेम का, ये मैंने बनाया ना यहाँ पे मेथड। अब देखो गेट नेम लिख देंगे, गेट नेम की मदद से हम इस नेम का आउटपुट बाहर देख सकते हैं। तो ये आपका कंसोल में, कंसोल है जो भी आपका टेक्स्ट एडिटर वगैरह होगा, वहाँ पे जाकर आपको वो चीज़ें दिख जाएंगी, अर्जुन दिखेगा वहाँ पर आपको। आई होप कि ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। इसमें आपका इंटरफेस का कॉन्सेप्ट, गेटर सेटर और आपका एक्सेस मॉडिफायर, ये सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो गए होंगे, ठीक। और चलो इसके बाद फिर नए कॉन्सेप्ट पे चलते हैं। और यार अगर सच में अगर Video अच्छी लग रही है ना यार, तो एक लाइक करो और एक कमेंट करके बताओ कि मुझे Video अच्छी लग रही है। जब तक आप बताओगे नहीं तो यार मुझे कैसे पता चले, इसीलिए मैं आपको थोड़ा फोर्स करता हूँ कि लाइक करो, कमेंट करो, तभी तो मुझे पता चलेगा कि हाँ जो मैं Video आप लोगों के लिए बना रहा हूँ तो वो हेल्पफुल आप लोगों के लिए है, ठीक है। तो आई होप कि आप लोग Video को पॉज करके, अ, कमेंट वगैरह करोगे एंड लाइक करोगे।